आज जानने वाले पेरासिटामल 100MG कुछ ड्रोप के बारे में पेरासिटामल 100MG ड्रोप्स बेफाक रूप से दी जाने वाली दवा है जो दर्थ को काम करने और सरीर के उच्चेता बुखार को समाइनने करने में मदद करती है चलिए जाते हैं पेरासिटामल 100MG औराल सस्पेंसिन किस प्रकार काम करता है पेरासिटामल 100MG ड्रोप्स में एनलजिसिक दर्थ निबारक और एंटि पायरिटिक सरीर के ताब मार्क को काम करने के गून होते हैं यह मस्तीक में दर्थ और बुखार के संकित देने बाले जान लेते हैं और उनके कितने कितने प्राइज हैं ओभी जान लेते हैं Sumoel Drops Suspension और इसके प्राइज है 30 रूपीस दूसरी Paracetamol Oral Suspension 100 mg है Dollar Drops Suspension और इसके प्राइज है 30 रूपीस दुसरी ड्रॉपीस है Paracetamol Oral Suspension 100 mg T98 Pediatric Drops और इसके प्राइज है 29 रुपीज पराशितामल पेडियाइट्रिक औराल सस्पेंशन 100 mg के बनी चौथी ड्रोप्स है केलपॉल पेडियाइट्रिक ड्रोप्स के प्राइज है 30 रुपीज पराशितामल औराल सस्पेंशन 100 mg से बनी पाच्वी दवा है बेबी जैसिक ड्रोप् से प्राइज है 22 रुपीस प्राइजीटामल पीदियाट्रिक oral suspension 100 mg से बनी दवा पायरीजिक ड्रॉप्स और प्रायरीजिक ड्रॉप्स के प्राइज है 30 रुप्स इन सभी ड्रॉप्स में प्राइज़ 100 mg रहता है इन से भी ड्रॉप्स 15 ml के पेकेज में मिलता है चैसी यह जानते प्राशीटा मॉलहंड्रेट एमजी ट्रॉप्स के यूज किन किन कंडिस्टिन को ट्रीट केने के लिए क्या जाता है। बच्चों में सीर दर्थ, दात के दर्थ, सरीर में दर्थ, बुखार में और सरदी जुखाम जैसी इस्तितियों का इलाज करता है। फ्राशीटा मॉलहंड्रेट एमजी डॉप्स के साइड एफेक्ट है। अपच, पेट में दर्थ, मिचली आना, उल्टी, फ्राशीटा मॉलहंड्रेट एमजी डॉप्स को बच्चों को दूद्या खाने के साथ दे ताकि उनके पेट में कोई गड़बडी ना हो, पच्चों क वो एक दिन में चार बार दिया जा सकता है, चार घंटे के अंतराल अंतराल, अगर आपके बच्चे को लिभर की विमारी है, तो इसके बारे में अपने डोक्टर को जुरूर सुचित करें, इस दवा को लेने के बाद भी, आपके बच्चे में कुई सुधार दिखाई नहीं दे रहा है, तो सलहा है कि अपने डोक्टर से सामपर्ट करें, और अपने आप अतिरिक्त डोच में अपने बच्चे को ना दें, प्रासिटाम और हंड्रेट एमजी से बने ड्रॉप्स की डोच, इस दवा को जीरो से लेकर दो साल के बच्चे तक दिया जाता है, इसलिए उनके वज़ान अरुणके उम्रे पर निर्भर करता है, इसलिए इन सभी दवा को लेने से पहले कि प्याँ डॉक्टर की इस्वार जुरूर लें, क्योंकि डॉक्टर हमें सामेरी, जो के उम्रे, उनकी लिंग, उनकी वजान, उनकी इस्तिति, चिकित सा इतिहास को देखकर ही कोई भी दवा को सेजेस्ट करते हैं इसलिए कोई भी दवा को इस्तमाल करने से पहले की प्या डोक्टर की सलह जुरूर लें